100 days in ancient India. तो आज हम सर्वाइव करने वाले हैं पूरे 100 दिन इस वीरान सुनसान एंशिएंट इंडिया के डेजर्ट में। इस बार मैं अकेले नहीं तड़पने वाला हूँ, मेरे साथ फ्लिक भी है। हमारे कुछ मेन एम होने वाले हैं और इस बार कुछ ज़्यादा एम है हमारे, जैसे कि फेरोस को मारना, वो तो सिंपल सी बात है, लेकिन इस बार बैंडिट वॉरलॉर्ड की पूरी आर्मी को हराना है जो पहले से बहुत ज़्यादा खतरनाक हो चुकी है। उसके साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल घर बनाना है, लेकिन वो घर नहीं रिजॉर्ट होने वाला है जो बहुत सही दिखेगा बाद में। और यहाँ पर जितने पिरामिड है उससे बहुत बड़ा हम पिरामिड बनाने वाले हैं जिसमें फेरों के कवर होंगे जिससे कोई ना चुरा पाए। और उस तक पहुँचने के लिए आपको भूल भुलैया को पार करना पड़ेगा जिसको हमने खुद अपने हाथों से बनाया है। तो वीडियो बनाने में जितनी मेहनत लगी है, आपका एक छोटा सा लाइक तो इसके लिए बनता है। लाइक हम रखते हैं 50,000, आप 50,000 कंप्लीट कर दोगे तो वर्ल्ड लिंक आपको मिल जाएगा मेरे तरफ से। पहले दिन मैं और फ्लिक भटक जाते हैं इस रेगिस्तान में जिसके आसपास कुछ भी नहीं था, बस रेत ही रेत थी और पेड़ ही पेड़ सूखे हुए। वैसे ही हमारे ऊपर हमला होता है पीछे से, तो हम लोग निकलने का ट्राई करते हैं। हमारे ऊपर हमला हर कहीं से होने वाला था, तो सबसे पहले हमारा एम था कि लकड़ियाँ ढूंढना ताकि हम टूल्स बना पाए और इनसे लड़ पाए। वैसे तो हम इनसे नहीं लड़ सकते हैं, लेकिन कोशिश तो कर सकते हैं। तो कोशिश के नाम पे आजू बाजू बहुत सारे पेड़ थे, तो हम सेफ एरिया ढूंढते हैं एक, ताकि हमारे पास बैंडिट वॉरलॉर्ड के आदमी ना आ पाए। ये एक्चुअली पूरी की पूरी सेना बैंडिट वॉरलॉर्ड की है, लेकिन एकदम से मेरे ऊपर कुत्ते हमला कर देते हैं और उनकी लाल आंखें थी तो मैं समझ जाता हूँ इनसे तो भागना ही चाहिए। ये कुत्ते पहले से भी ज़्यादा खतरनाक हो चुके थे, तो मैं चुपचाप निकल लेता हूँ। लेकिन एक मेरे पीछे ही था, कैसे कैसे मैं पीछे छुड़ाता हूँ उससे और पहुँच जाता हूँ एक सेफ़ एरिया में। वैसे एरिया सेफ नहीं था, पर यहाँ पे वॉरलॉर्ड के आदमी नहीं आए थे। लेकिन ये क्या देखता हूँ मैं कि फ्लिक के ऊपर हमला हो जाता है, और ऐसा वैसा हमला नहीं था, फ्लिक को दौड़ा दौड़ा के मार रहे थे वो लोग। लेकिन मुझे क्या था, मैं तो अभी के लिए बच गया था। तो मैं फटाफट से लकड़ियाँ इकट्ठा करता हूँ और ये सिल्वर फिश का आदमी पता नहीं क्या था, ये मेरे ऊपर हमला कर देता है, पर इनको हम दोनों मिलकर मार देते हैं। सोचो इसको लड़ने के लिए हम दो लोग लग गए। फिर से ये वॉरलॉर्ड का एकदम वफादार सेनापति हमारे ऊपर अटैक कर देता है, मतलब ये कैप्टन था और मेरी दो हार्ट रहती है, मेरे ऊपर आर्चर भी अटैक कर रहे थे, पर पता नहीं कैसे बच जाता हूँ, मुझे खुद नहीं पता चला। वो एक तीर मारता तो मेरे 3 हार्ट जाती, मेरे पास 2 ही थे, लेकिन मैं बच जाता हूँ और यहाँ पे पहुँच जाता हूँ एक रूइन में। रूइन में कुछ लूट मिलती है मुझे जो मैं लेके निकल लेता हूँ। फ्लिक आगे भाग गया था और सामने मुझे मिलता है एक मिराज, वैसे रियल था बट यहाँ पे पानी मिलता है, हमें खाने की चीज़ें मिलती है और पेड़ भी मिलते हैं जो पाम ट्री के होते हैं, जो इफेक्टिव भी है, बहुत काम भी आने वाले हैं। तो मैं ये वाले विलेज में आता हूँ, विलेज में लूट करता हूँ, कुछ लूट मिलती नहीं है उतनी अच्छी। सेंटर में जाता हूँ मैं, फ्लिक मुझे मिलता है सेंटर में, पता नहीं क्या कर रहा था यहाँ पर। तो हम एक प्लान बनाते हैं कि जल्दी से लूट सके। यहाँ के लोग हमें घूर के देख रहे थे, पता नहीं शायद पहली बार देखे होंगे इन लोगों ने, क्योंकि अभी तक तो इन लोगों ने बैंडिट वॉरलॉर्ड के आदमी देखे सिर्फ, और ऊँट भी। लेकिन मुझे कुछ लूट मिलती है, लूट के नाम पर मुझे मिलता है एक हेलमेट, बहुत सारे ब्रेड। एक अजीब सा आदमी मेरा पीछा करता है, पता नहीं क्या हो गया था उसको, टकला सा आदमी था, उसे डर के नहीं भागा था मैं बेड लेने आया था यहाँ पर। तो बेड उठा लेता हूँ मैं, रिस्पॉन पॉइंट सेट भी कर देता हूँ। वैसे हमारा मरने का कोई फिराक नहीं है। और यहाँ पे एंशिएंट कैट मिलती है मुझे, जिनको ये लोग भगवान मानते हैं शायद।
और दिखने में बहुत गजब थी वो, पर अभी मैं कुछ नहीं कर सकता था, मुझे बच के भागना ही पड़ा इन लोगों से। तो ये विलेज में तो हमला बहुत भयानक तरीके से हो चुका था। तो फ्लिक एक घर के अंदर इंतज़ार करता है, वो घर में मैं आता हूँ, यहाँ पे एक बच्चा था जिसे पूछताछ करते हैं हम लोग, पर उसके साथ एक हादसा हो जाता है। मैं जैसे ही ऊपर जाता हूँ फ्लिक उसका मर्डर कर देता है, पर हमें उससे मतलब नहीं था, हमको सर्वाइव करना था और हमें अपने टास्क पूरे करने थे। तो मैं फ्लिक को थोड़े बहुत ब्रेड देता हूँ जो उसके पास पहले से थे, और चले जाते हैं हम लोग माइनिंग करने के लिए। अब माइनिंग करेंगे तो हम लोग एकदम ज़बरदस्त वाली करेंगे, मतलब आयरन वगैरह सब लेके आना है हमें। तो मैं बना लेता हूँ एक लाइमस्टोन के पिकेक्स, जो ये एकदम इफेक्टिव होने वाले हैं और काम आने वाले हैं। तो मुझे बहुत सारे कोल मिलते हैं। अब यहाँ पे इतने कोल इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि रेत के नीचे पूरी चीज़ दब चुकी है और रेत में बदल चुकी है, मतलब कोल तो रेत में नहीं बदला है, बट फ्लिक के ऊपर हमला हो जाता है और वो हमला करने वाला आर्चर था। तो इसको आराम से हम लोग दबाते हैं और इसको बहुत बुरी मौत देते हैं। इसको समझा भी नहीं होगा किसने मारा हम दोनों में से। हम और माइनिंग करते हैं, डीप में जाते हैं। डीप में खतरा था क्योंकि स्टोन गार्ड होते हैं यहाँ पर और स्टोन वार्डन भी होते हैं कभी कभी, जो आपको बाद में देखने मिलेंगे। लेकिन अभी के लिए हमें आयरन मिलते हैं, बोन ब्लॉक मिलते हैं। बोन ब्लॉक का क्या करेंगे हम लोग, यहाँ के कुत्ते इतने खतरनाक हैं। लेकिन एकदम से कुछ खतरनाक चीज़ हो जाती है हमारे साथ, हमारे पर वार्डन हमला कर देता है। वैसे वार्डन हमको मारना चाहता था कि नहीं मुझे नहीं पता, बस हमारे पास आ रहा था वो, और वो हमारा वार्डन नहीं था तो हमें मार सकता था। मैं ऊपर आता हूँ, फर्नेस बनाते हैं हम लोग और वहाँ पे आयरन को स्मेल्ट करने रख देते हैं। बहुत सारे आयरन थे हमारे पास में, दो लोग थे हम। ये विलेजर से बात करता हूँ मैं, और बात करने के बाद मुझे कुछ नहीं मालूम चलता है क्योंकि इनकी लैंग्वेज अलग है। गेम खेलते खेलते थक जाओगे लेकिन WinZO पर गेम ख़त्म नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ चलते हैं cricket, ludo, free cell, snake rush जैसे 70 से भी ज़्यादा एक्साइटिंग गेम्स। जैसे स्किल्स वैसे गेम। तो खेलो और जीतो लाखों के कैश प्राइज और डायरेक्ट विड्रॉ करो अपने पेटीएम, यूपीआई या बैंक में। सिर्फ गेमिंग नहीं, शॉपिंग भी करो। WinZO स्टोर पर मिलते हैं Asphalt, Minecraft, Free Fire games की करेंसी सबसे सस्ते दाम पर, और बिग बाज़ार, डोमिनोज, मिंत्रा, हॉटस्टार, गाने जैसे बड़े ब्रांड्स के डिस्काउंट कूपन भी। इतना ही नहीं, रोज़ WinZO पर स्पिनर घुमाओ और जीतो रिवॉर्ड रोज़ाना। 10 दिन लगातार स्पिन स्ट्रीक बनाकर जीतो बाइक एंड स्मार्टफोन। अब WinZO पर इतना कुछ है और कितना बताओ। WinZO download करो और खुद एक्सपीरियंस करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। आयरन के आर्मर और टूल्स बना लेता हूँ मैं, और मेरे पास में एक हेलमेट रखा हुआ था तो हेलमेट यूज़ करता हूँ मैं, यही वाला, आयरन का यूज़ नहीं करता हूँ। और अभी के लिए तो मैं ठीक था, मतलब ज़िंदा तो रह सकता हूँ मैं बारबेरियन के लोगों से और बाकी कुछ खतरनाक खतरनाक लोगों से, क्योंकि बहुत कुछ है यहाँ पर। जैसे ही अगला दिन होता है, धूप एकदम खतरनाक चमक रही थी, तो एकदम सही दिन था वो, तो बाहर निकलने का टाइम था। तो एकदम से फ्लिक के ऊपर हमला होता है। हम एक विलेजर से बात करने जाते हैं पर एकदम से हमारे पीछे हमला कर देता है ये, तो इसको तो ईजिली मार देते हैं। हम लोग दो थे और अब हमको पता है इनको कैसे मारना है। हम बढ़ते हैं आगे रूइन की तरफ। ये इनका हेडक्वार्टर है, ये से लोग पलते हैं और हमको ढूंढ ढूंढ के मारते हैं। तो मैं पूरी की पूरी लूट इकट्ठा कर लेता हूँ जो मिलती है मुझे। अच्छी अच्छी लूट मिलती है, कैमल के आर्मर से लेके बहुत सारे। लेकिन एकदम से कैसी कुछ खतरनाक चीज़ें हो जाती हैं, जैसे कि ये फ्लिक के ऊपर हमला हो जाता है और मैं तो बच जाता हूँ बट फ्लिक मरते मरते बचता है, फ्लिक भी नहीं मरता है, हम दोनों बच जाते हैं। और ये विलेज में एकदम खतरनाक हमला हो चुका था, तो यहाँ से निकलना ही सही था। यहाँ से निकलते पिरामिड मिलता है, विलेज मिलता है, तूफान आ रहा था तो हमको खतरनाक विलेज मिला एक, जो परफेक्ट लोकेशन में था। मतलब कि हमको पानी की कमी नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे एक ओवेस है जिसमें पानी भी है, तो पानी की कमी नहीं होगी हमें, पेड़ की कमी नहीं होने वाली हमारे पास में। तो ये परफेक्ट लोकेशन था। तो हम सोचते हैं यहीं पे बेस बनाने की, लेकिन बेस बनाने से पहले हमको रिसोर्सेज चाहिए। तो ये एकदम अच्छी जगह में आता हूँ जहाँ पे छाँव मिल रही थी। फर्स्ट टाइम कोई ओपन जगह में हमें छाँव मिली तो हम समझ चुके थे बेस्ट जगह है। तो हम नीचे खोदना चालू करते हैं। यहाँ पर अच्छा पानी का एरिया था तो अच्छी हमें मिट्टी विट्टी मिलेंगी। ऐसा कुछ होता नहीं है बट हमने सोच लिया और कर दिए काम खोदने का। बहुत सारे हम लोग स्टोन के ब्रिक्स लाते हैं, मतलब यहाँ पे जो लाइम स्टोन है उसको स्टोन बोलते हैं, उसको जमा करके हम लोग चालू करते हैं स्मेल्टिंग करना। हमारे पास में बहुत सारे आयरन थे और कोल भी थे, मतलब हमारे पास में रिसोर्सेज की कमी नहीं है। और रात को देखो ये विलेज कितना अच्छा लग रहा है, मतलब लेकिन यहाँ के लोग पूरे सोए हुए हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, नहीं तो रात को तो एकदम बढ़िया दिख रहा था विलेज। तो पूरे के पूरे हम लोग लाइम स्टोन को बनाते हैं लाइम स्टोन ब्रिक्स में, और फिर बारी आती है हमारी अपना खुद का घर बनाने की। ये लोग तो आराम से सो रहे थे बट अब हमारी बारी है। एक मैं ऊँट को टेम करता हूँ, ऊँट को फ्रेंड बनाता हूँ अपना, मतलब ऊँट को थोड़ा लालच देके डेट वेट खिलाकर, और हम जहाँ पे अपना बेस बनाने वाले हैं बड़ा सा, उसका एकदम एरिया फ्लैट करते हैं। वो जो आपको दिख रहा है विलेज, यहीं पर बनने वाला है हमारा घर, मतलब विलेज के थोड़ा साइड में। हमारा एंट्रेंस विलेज की तरफ से रहेगा क्योंकि विलेज है ही इतना गजब। लेकिन फिर से खतरनाक तूफान आता है, लेकिन हम लोग अपना काम नहीं रोकने वाले हैं। अगर पूरे बारबेरियंस और बाकी लोग आ गए तो हमारा काम ख़राब हो जाएगा। मैं नहीं चाहता हूँ हमारा काम ख़राब हो, तो मैं चालू करता हूँ वॉल्स लगाना और फ्लिक उनको डिस्ट्रैक्ट करता है। ये अच्छी स्ट्रैटेजी थी। तो जैसे ही पूरे वॉल में लगा देता हूँ तो इनको मारते एकदम चुन चुन के। यहाँ पे कम ही थे, मतलब हमारे एरिया में कम ही लोग आएंगे। अगर कोई आ भी गया तो उसका भी इलाज है हमारे पास में। तो उसके लिए हमको चाहिए खुमाइट ब्लॉक और डायमंड बहुत सारे। तो हम जाते हैं एकदम डीप केव्स में, जहाँ पे हमें बहुत सारे स्टोन गार्ड मिलते हैं, जैसे कि ये भाई, ये स्लो बहुत है लेकिन इसको कोई नहीं हरा सकता है 1v1 में। मतलब अगर इसमें स्पीड होती तो इसको कोई नहीं हरा सकता था, बट इसकी कमज़ोरी है इसकी एकदम स्लो स्पीड। खैर हम खुमाइट की माइनिंग करना चालू करते हैं। हमें पता था खुमाइट कहाँ मिलेगा, इसके पहले हमारे पास में एक्सपीरियंस भी बहुत था। तो खुमाइट को माइन करते हैं, जो शवल से माइन होता है अच्छे से फास्ट एकदम। तो रॉ खुमाइट है ये, इसको बाद में हम खुमाइट ब्लॉक भी बनाएंगे। तो एकदम स्ट्रिप माइनिंग करते हैं हम ईजीली और बहुत सारे खुमाइट मिल जाते हैं। और फर्स्ट टाइम हमें डायमंड भी मिलता है। हमारी आंखें चमक गई ऐसा डायमंड देखने के बाद। मतलब अलग ही टेक्सचर था ये डायमंड का, क्योंकि ये सैंड में दब चुका है, ये कंप्रेस होकर सैंड में बन चुका है। तो अगले कुछ दिन डायमंड और खुमाइट की माइनिंग करते हैं हम लोग जितना हो सकता है हमसे, और वापस आते हैं अपने बेस में। बेस में कोई स्पॉन नहीं हुआ था, मतलब हम समझ चुके थे हमने अपना लैंड कब्जा कर लिया। हम जाते हैं विलेज की तरफ अपना बचा हुआ सामान लेने के लिए, लेकिन फिर हमें कुछ खतरनाक चीज़ दिखती है। हमें दिखता है हेल हाउंड। अब ये हेल हाउंड यहाँ पे क्या कर रहा है हमें भी नहीं पता, लेकिन हम बच जाते हैं क्योंकि इसका जो सिंग है पेड़ में अटक जाता है, पेड़ के एक डंगाल में या टहनी में। अब ये पेड़ नहीं तोड़ सकता बेचारा, इसको इतना दिमाग ही नहीं है, लेकिन ये मार बहुत खतरनाक तरीके से सकता है। अब ये कमज़ोर था, शायद ये हमें मारने नहीं आया था, पता नहीं क्या था। हमारे ऊपर अटैक नहीं ये पहले करता है, बस हमारे ऊपर गुस्सा कर रहा था ये, और पता नहीं ये चिंदी चोर कहाँ से आता है छोटा सा। खैर कोई बात नहीं, उसको हम मारते हैं, हमें नहीं पता वो किस लिए आया था। इस राक्षस को मारने के बाद में हम समझ चुके थे अब वॉर होगा शायद, क्योंकि हमने फालतू में उसको मार दिया। हो सकता है वो सिर्फ गुजर रहा हो यहाँ से।
लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे तो 100-200 चले। वैसे हम पेड़ को थोड़ा बहुत चॉप करते हैं क्योंकि हमें बहुत सारे वुड चाहिए थे। पाम के वो जो डेड वाले थे वो तो नहीं चाहिए क्योंकि उसमें लीव्स भी नहीं होती है और वो अच्छे भी नहीं दिखते हैं। थोड़े बहुत डेट्स मिलते हैं मुझे पेड़ में लगे हुए जिनको तोड़ लेता हूँ मैं, और वाटर बकेट को भर लेता हूँ पानी के साथ, क्योंकि यहाँ पर पानी और फर्टाइल सॉइल का एक ही सोर्स है ओवेज में। खैर वो सब तो हम कर लेते हैं, पूरे के पूरे फर्टाइल सॉइल बना देते हैं, पूरे 9 के 9 लगाने पड़े एक फर्टाइल सॉइल के लिए। तो पानी कम था, अनलिमिटेड वाटर सोर्स बनाते हैं, पाम ट्री को ग्रो करते, कुछ सैपलिंग मिले थे हमें और अपना काम चालू करते थे, क्योंकि अब हमारे पास में बहुत सारे मटेरियल हो चुके हैं अपना पूरा घर बनाने के लिए। और एक घर नहीं है, ये सस्ता ताजमहल है। वैसे हमें पहले सस्ता लगा पर फिर बाद में हमें मालूम चलता है हमें तो बहुत बढ़िया बना दी है। और जितना आपको हार्ड लग रहा है उतना हार्ड है नहीं, सिंपल है ये, और इसको बनाने के लिए सिर्फ टाइम चाहिए। तो फाइनली हमारा 90% काम कंप्लीट हो जाता है। इसमें ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगा है, आपको दिख ही रहा होगा, पर दिखने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है ये। अंदर बहुत सारा स्पेस है हमारे पास, कुछ भी रख सकते हैं हम लोग, पर वैसे तो हम बाहर रखते हैं ज़्यादा सामान, थोड़ा ईजी होता है। पूरा लैंटर्न लगा देता हूँ मैं, दरवाजे लगा देता हूँ ताकि कोई घुस ना पाए अंदर। वैसे घुस के भी क्या करेगा, पता नहीं। एक टकला सा कातिल मेरे पीछे पड़ जाता है जिसको मैं एक फाइट में ख़त्म कर देता हूँ। मुझे भी यकीन नहीं हो रहा था इतने पावरफुल बन गए हम लोग। तो अंदर पूरा लैंटर्न लगा देता हूँ मैं ताकि कोई और स्पॉन ना हो जाए, क्योंकि कोई भी स्पॉन हो सकता है, क्या पता फेरो स्पॉन हो जाए, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। तो पूरे के पूरे एरिया को मैं अच्छे देखता हूँ, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई। यहाँ पे दो हमारे टावर्स हैं, एक टावर पूरा खोखला है, मतलब उसमें कुछ लगा भी नहीं सकते थे हम लोग, और एक टावर में ऊपर जाने का रास्ता है। दोनों से है पर ये वाला ईजी पड़ता है। यहाँ पे हमारा एक जो सर्कल होता है ना हमारे ताजमहल के ऊपर, मतलब सस्ता वाला, वो लगा देते हैं हम लोग। उसमें भी मैं थोड़े बहुत लैंटर्न लगा देता हूँ। और यहाँ पे चालू करते हैं हम लोग एक और वॉल बनाना। ये जो वॉल है ये इनर वॉल है। अब यहाँ पे क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर जितने भी हमारे सोल्जर्स हैं वो रहेंगे। अब सोल्जर्स क्यों रहेंगे यहाँ पर? अगर कोई भी गलती से भी चढ़ के आता है तो ये सोल्जर्स इनको ख़त्म कर देंगे। और हमारे सोल्जर आपको पता है कितने खतरनाक हैं, एक साथ 10-12 तो ईजिली मार सकते हैं वो लोग। तो पूरे लैंटर्न लगा देता हूँ मैं ये वाले कॉरिडोर में, ताकि यहाँ पे भी कोई ना आ पाए। यहाँ पे भी कुछ सोल्जर्स बना दूंगा मैं। और अब बनाते हैं सोल्जर्स, क्योंकि अभी सोल्जर्स का तो एरिया बना दिया, पर सोल्जर्स बनने बाकी है। ये ऐसे सोल्जर्स हैं जो हमारे लिए बिना रुके 24 घंटे काम करेंगे। हम तो थक जाएंगे पर ये लोग नहीं थकने वाले हैं, बस ये लोग मर सकते हैं। तो ये लोग ना मरे उसके लिए हमारे पास में एक इलाज है, इनको एकदम अच्छे अच्छे आर्मर देने का और अच्छे अच्छे वेपन्स देना। तो ये वार्डन को भी स्पॉन कर देता हूँ। ये तो भाई जानवर है, जैसे इसने देखा बैंडिट वॉरलॉर्ड के कोई भी बच्चे लोग तो इनको सीधा ख़त्म कर देता है वो। शायद इसका कुछ पर्सनल होगा उनके साथ। तो हम अपनी ग्रेट वॉल ऑफ इंडिया में बहुत सारे सोल्जर को स्पॉन कर देते हैं और वो सोल्जर अभी बिना रुके काम करेंगे, दिन हो या रात हो, मारते रहेंगे उन लोगों को। इनके हाथ में मैं कुछ वेपन्स देता हूँ। अभी के लिए तो मैं आयरन के स्वॉर्ड दूंगा, इनके लिए काफ़ी है। तो ये पकड़ लेता है और भाई देखो अब ये कितना मारेंगे, खून खराबा कर देंगे यहाँ पर। मतलब आपको दिखेगा नहीं क्योंकि हम लोग बाहर रहेंगे फिर भी मारेंगे ये लोग। और आप खुद ही देख सकते हो उनकी कितनी बड़ी दुश्मनी है। हम जब कभी भी जमा हुए तो हमारे साथ इतने लोग कभी नहीं आए, लेकिन ये सोल्जर्स को देखो, इनके साथ साथ कितने लोग आ चुके हैं यहाँ पर। मतलब हमारा वॉर ही होने वाला लगता है, बहुत खतरनाक वाला। आगे तो मैं पूरे पूरे आर्मर बना लेता हूँ डायमंड के। मैं और फ्लिक दोनों बनाते हैं। फ्लिक के पास भी बहुत सारे डायमंड आर्मर थे, मतलब डायमंड थे तो आर्मर बनाता है वो, और जितने बचे हुए डायमंड है उसे खुमाइट सोल्जर्स बनाते हैं हम लोग। तो थोड़े बहुत और डायमंड बचे थे जो फ्यूचर में बनाएंगे। अभी अभी मैं एक लीडर को चुनता हूँ और वो फाइट करता है और लीडर ईजिली उसको ख़त्म कर देता है।
1v1 fight था और इजीली हमारा लीडर जीत गया, मतलब 10-12 तो आराम से संभाल सकता है वो। एक और फाइट होती है ऊपर, जैसे कि आप देख सकते हो मैं इसी के बारे में बात कर रहा था। और देखो ये कितने लोग जमा है बाहर, ऐसा लग रहा है हमने एक रिजॉर्ट बनाया है और इनको टिकट नहीं मिली तो ये लोग हमला करने आ गए। तो फिर से एक खतरनाक तूफान आता है, लेकिन इस बार टेंशन लेने वाली बात नहीं है क्योंकि मेरे पास में अच्छा आर्मर है। तो मैं एकदम कैसा से निकलता हूँ बाहर, मेरे साथ फ्लिक भी आता है, हम दोनों जाते हैं अब एक बॉस को ढूंढने के लिए। वैसे बॉस को ढूंढने जाते हैं हम लोग, बट हमें मिलता है एक जिराफ का टोम। अब जिराफ का टोम था तो कुछ ना कुछ तो यूनिक मिलेगा वहाँ पर। तो मैं यहाँ पे एक लूट वूट करता हूँ तो मुझे बो एंड एरो मिलते हैं बहुत सारे। बो मिलता है एकदम सस्ता वाला, पर अच्छा बो था। एक पिरामिड मिलता है मुझे, पिरामिड को तोड़ता हूँ मैं, पर कुछ काम नहीं आता मेरा पिरामिड तोड़ने का। जैसे हम अंदर जाते हैं, पता नहीं हमने क्या गलती कर दी है और पता नहीं क्या सोच के हम इसके अंदर आए बिना सोचे समझे। एक आग फेंकने वाली हड्डी वाली मुंडी हमारे पीछे पड़ गई थी और रेड कलर था, रेड स्कल था ये। वैसे सिर्फ स्कल ही है बस ये, बाकी इसका शरीर का है पता नहीं मुझे, बट बहुत बड़ा स्कल था ये और बहुत ख़तरनाक भी था। तो हम 2 मिनट के लिए तो सोचने लग जाते हैं ये था क्या ये, लेकिन जैसे हम अंदर जाते हैं फिर से हमारे ऊपर अटैक करता है ये। लेकिन इस बार हम लोग प्लान के साथ थे, बाहर से कोई बारबेरियन का आदमी ना आए और अंदर ही अंदर इसको हम ख़त्म करते। तो बहुत सारे क्रिटिकल हिट के साथ फाइनली इसको ख़त्म कर देते हैं हम लोग। आग वाग भी लगाता है मेरे ऊपर, पता नहीं मेरे ऊपर इसका टारगेट लॉक था। और फाइनली फ्लिक उसको फाइनल ब्लो मारता है और वो ख़त्म हो जाता है। जैसे हम अंदर जाते हैं कुछ कुछ चीज़ें पढ़ते हैं, शायद यहाँ पे एक जिराफ मर गया होगा ऐसी कुछ लिखा था, लेकिन हमको उससे क्या मतलब, जिराफ की तो आत्मा नहीं थी इतनी बड़ी मुंडी, वैसे इतनी बड़ी मुंडी होती नहीं है जिराफ की। खैर कोई बात नहीं, एकदम खतरनाक लूट मिलती है। और मैं अब समझा जिसने भी ये किया है ये लूट को बचाने के लिए किया है, इतनी खतरनाक लूट को बचाने के लिए। बताओ। तो आइडल ऑफ लेबर मिलता है मुझे, पता नहीं क्या काम का है, आपको पता होगा तो बताना कमेंट करके। मुझे एक नेकलेस मिलता है और इससे खतरनाक चीज़ मैंने आज तक नहीं देखा। मैं यार इनविजिबल हो जा रहा था, मतलब ऐसा इनविजिबल कि मुझे कोई एनिमी नहीं देख सकता है। तो नेकलेस और बाकी चीज़ जो हमें मिली थी उसको टेस्ट करने के लिए हम लोग जाते हैं रूइन के अंदर, और आप देख ही सकते हो ये मुझे नहीं मार रहा है, मतलब मैं बस हिलूँ ना तो ये मुझे मारेगा नहीं। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ मैं गायब हो गया, और जैसे मैं हिलता हूँ तो ये लोग मुझे देख लेते हैं। तो हम लोग रात वहीं पे बिता लेते हैं जिराफ टॉम के अंदर, क्योंकि वहाँ पे खतरा नहीं था अभी, जो जानवर था उसको तो हमने मार दिया। और सुबह हम निकलते हैं अपने बेस में वापस पहुँचते हैं। खतरनाक जर्नी थी पर हम पहुँच ही जाते हैं और एकदम अमेजिंग जर्नी भी थी। अब बारी है फूड फार्म के लिए कुछ करने की। वैसे फूड फार्म तो नहीं बनाते हैं हम लोग, एक छोटा सा हम बना देते हैं अपना यहाँ का जो वीट होता है, ये एमर वीट है, मतलब एमर ब्रेड होता है, एमर वीट से बनता है। तो एमर वीट के लिए हमें चक्की पीसना पड़ेगा, आपको पता चलेगा बाद में। उसके लिए फर्टाइल सॉइल चाहिए, यहाँ का सॉइल फर्टाइल नहीं होता है, और थोड़ा सा भी हमने पानी से दूर रखे सॉइल को तो वो रेत में बदल जाएगा। खतरनाक सिस्टम है यहाँ का। तो वीट फार्म हमारा कंप्लीट हो जाता है, और वीट फार्म कंप्लीट होने के बाद में अब खाने की कमी नहीं है हमें। लेकिन मैं आइडल ऑफ लेबर से बात कर सकता हूँ, ये जिराफ का जो टॉय था उससे। हम अपने माइंड में वापस जाते हैं। माइंड में इसलिए हम वापस जा रहे हैं क्योंकि हमें चाहिए बहुत सारे bucket of lava. Lava bucket इसलिए चाहिए क्योंकि यार देखो हमारे पूरे सोल्जर्स मर जाएंगे ऐसे तो, क्योंकि आर्चर है दूर से मार सकते हैं, हमारे सोल्जर के पास में कोई भी बो एंड एरो नहीं है। तो यहाँ पे बनाने वाले हम लोग एक ट्रैप, ऐसा ट्रैप कि पूरे के पूरे बारबेरियन मर जाएंगे इससे, बारबेरियन आर्चर और जितने भी लोग हैं यहाँ पर, सार्जन से लेके सब कुछ। यहाँ पे बस हमें लावा डालना है, ट्रैप डोर डालना है, सिंपल चीज़ है, और पूरे के पूरे ख़त्म।
लावा से तो मारेंगे ये लोग, मुझे इतनी तो उम्मीद है। तो चारों तरफ मैं लावा डाल देता हूँ और एक ऊँट भी शहीद हो जाता है। इससे मैं समझ चुका था यहाँ के लोग लावा से जल्दी मरते हैं क्योंकि ये जगह पहले ही गर्म है। तो पूरे के पूरे ये लावा का एकदम कैनल बनाने के बाद में मैं बनाता हूँ कॉर्न। अभी कॉर्न क्या है, ये है चक्की, आटा चक्की, मतलब ये जितने भी ब्रेड बनेंगे इसी से बनेंगे। सबसे पहले हमें वीट तोड़ना है, वीट को वापस लगाना भी है, मतलब वीट नहीं है ये एमर है, एमर सीड को वापस लगाना है और उसके बाद में चक्की को ऐसे रखना है, इसके ऊपर ये पूरे के पूरी चीज़ें डालना है। अब ये करते करते तो हम पागल हो चुके थे। तो इससे हमें डो मिलता है। अब ये डो को गीला भी करना पड़ेगा हमें, ये सूखा हुआ है अभी, ये तो सिर्फ पीसे है हमने, इसको जाके पानी में वॉश करना है। अब जैसे हम पानी में वॉश करते हैं इसे तो ये गीला हो जाता है। अब इसके बाद इसको फर्नेस में डालना है ताकि हम बना सके एमर ब्रेड। इतना ख़तरनाक काम करना पड़ा हमें, कितना टाइम लग गया इस सबको, एक ब्रेड के लिए इतना टाइम। यहाँ पे खाने का ज़्यादा भी सोर्स नहीं है, कैमल को मार के खा सकते हैं बट बेचारे कैमल अपना काम कर रहे थे, हमने सोचा हम भी वेजिटेरियन बन जाते हैं। पूरे के पूरे हम सोल्जर्स को लगाते हैं क्योंकि अब हमें लग रहा था एकदम शांति है तो कुछ तो ख़तरनाक होने वाला है। और जैसे हम पूरे के पूरे सोल्जर्स को लगाते हैं, एक मरियल सा मम्मी हमारे पर अटैक कर देता है, बट ये तो कुछ भी नहीं था, इसको तो हमारे वार्डन ने एक बार मार दिया। पूरी की पूरी आर्मी को तैयार करते हैं हम और एकदम से राहुल इस लेट आता है। अब राहुल कहाँ से आया हमें नहीं पता, इससे हम बात बात करते हैं। पहले तो मैं गेट को बंद कर देता हूँ ताकि कोई आ ना पाए। राहुल से कुछ देर बात करने के बाद में हमें पता चलता है कि राहुल एक अलग डायमेंशन में था जहाँ पे पूरा अंधेरा था और अलग अलग लोग उसके पीछे पड़े हुए थे, बहुत ख़तरनाक, यहाँ से भी ख़तरनाक। और एकदम से वो टेलीपोर्ट होता है ये वाले वर्ल्ड में जहाँ पे इसे हम मिलते हैं, लेकिन हमसे पहले इसके पीछे पड़ जाते हैं बारबेरियन वॉरलॉर्ड के आदमी और बारबेरियन वॉरलॉर्ड। तो बारबेरियन वॉरलॉर्ड यहाँ पे आ जाता है और कुछ असेशन आते हैं और बहुत सारे लोग आते हैं। अभी तो बारबेरियन वॉरलॉर्ड दूर था तो इसके छोटे मोटे पिल्लों को हम मारते हैं और उसके बाद मैं बाहर जाता हूँ और जैसे मैं बाहर देखता हूँ तो इतने सारे इधर पूरे के पूरे हमारे पर हमला कर चुके थे। ये शायद राहुल स्लिट को ढूंढते हुए आया है या पता नहीं उस राक्षस का बदला लेने आया है, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन हम लोग इनको ईजिली मार देते हैं। और अब मालूम चलता है तो पहला फेज़ है। ऐसे तो कितने सारे लोग हैं। ये असेशन है जो बहुत ख़तरनाक होते हैं, ये भी हमारे पीछे पड़ जाते हैं, लेकिन हम इनको लाते हैं अपने अरीना में और अरीना में एकदम ख़तरनाक फाइट होती है। असेशन से लेके बारबेरियन और सर्जन से लेके आर्चर सब लोग यहाँ पे होते हैं और मैं गायब हो जाता हूँ। मेरे पास दिमाग था तो मैं चुपचाप गायब होता हूँ और यहाँ पे फिर और लोग आते हैं। मेरा काम था बस इनको मारना और गायब होना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं इनसे मर जाऊँ, ऐसों से मरना नहीं चाहता था। और एकदम से वॉरलॉर्ड आता है, वॉरलॉर्ड मेरे ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन मेरे पास था एक नेकलेस जिससे मैं बच सकता हूँ। तो वॉरलॉर्ड इतना ज़बरजंडा था कि वो मर ही नहीं रहा था, 3-4 को निपटा के ही गया वो पहला वॉरलॉर्ड। ऐसे बहुत सारे वॉरलॉर्ड है अलग अलग जगह के जो एक साथ हमें मारने आए थे, तो इन सबको तो हम मार देते हैं। ये देखो यार कितना ख़तरनाक है, मतलब यार ऐसे कैसे, मतलब मर ही नहीं रहा था वो हमने इतना मारने के बाद भी, पर फाइनली वो मर जाता है और हमें लगता है हम लोग जीत गए। लेकिन जैसे हम बाहर जाते हैं, ये लोग तो आए जा रहे थे बिना रुके और एक पूरी की पूरी सेना मेरे पीछे पड़ जाती है। तो हम आते हैं अंदर, हम चाहते थे इनसे फ़ाइट करें ना कि इनको लावा में डुबा के मारते। तो इनको हम अंदर लाते और मारते इनको, बिना रुके फाइट ही फाइट चालू थी। तो बेचारा हमारा एक सोल्जर तो बिना वेपन के लड़ रहा था, इतना बहादुर था।
लेकिन फिर से एक और वॉरलॉर्ड आता है। अब ये वॉरलॉर्ड कौन सा वॉरलॉर्ड था पता नहीं, पर राक्षसों की सेना लेके आ चुका था जो बहुत खतरनाक थे। एक पता नहीं अजीब सा कुत्ता भी आ जाता है अंदर, जिसको मैं इजीली मारता हूँ। अब ये गेट उनके लिए बहुत बड़ा था, लेकिन मैं नहीं चाहता था हम इन्हें ऐसे मारे। लेकिन एक बात बताओ आपको, बिना छुए ये लोग हमारे ऊपर मार रहे थे, अटैक कर रहे थे और इफेक्ट दे रहे थे, तो कितने खतरनाक होंगे ये लोग। और इस वाले को देखो, ये तो जानवर का ही बच्चा लग रहा है। एक और रेड हेलहाउंड दिखता है मुझे, जो मेरे ऊपर अटैक करता है, शायद भाई का बदला लेना है ये। लेकिन इसको भी हम लोग मार ही देते हैं। ये पहले से बहुत ज़्यादा पावरफुल था, वो वाला शायद अलग ही लल्लू था। ये काला वाला आता है और ये भाई ये कुछ अलग ही चीज़ है। ऐसे एक पर्पल वाला भी आता है, ऐसे अलग अलग पता नहीं रंगीन थे ये पूरे। और एक और कुत्ता आता है। अब इन सबको मारने के बाद में हम थोड़ी देर के लिए शांत हो जाते हैं, क्योंकि भाई ऐसा नज़ारा देखने के बाद तो कोई भी शांत हो जाएगा। एक पता नहीं अलग ही शर्ट पहन के आ चुका था, एकदम रंगीन कलर का, और बाहर ऐसे थोड़े बहुत बचे हुए थे। मतलब बारबेरियन वॉरलॉर्ड को तो हमने फाइनली पूरे के पूरे मार ही दिए, लेकिन एक बहुत बड़ा कुत्ता मेरे ऊपर अटैक कर देता है और उसका अटैक भी अलग ही था। तो मैं उसको लाता हूँ लावा की तरफ, बट वो इतना बड़ा आदमी लावा में कैसे जाएगा। तो इतना सब होने के बाद में ये वाले को मारता हूँ मैं, ये एंडिंग वाला था, मतलब फाइनल था, इसको मारता हूँ, हम लोग जीत जाते हैं, मतलब फाइनली हम जीत ही जाते हैं। और हम सुबह होने का वेट करते हैं ताकि और कोई राक्षस ना आ जाए। और अब ऐसा लग रहा है कि हम जीत चुके थे, क्योंकि अब और कोई नहीं आ रहा था। राहुल इस अपने ऊँट में बैठ के पता नहीं वापस चल जाता है, क्या होता है उसको मुझे भी नहीं समझा, बट वो कहता है कि वो अलग ही जगह आ चुका था और अलग जगह से आया था वो, मतलब वो डायमेंशन इन डायमेंशन जा रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है उसके साथ में। तो वो तो चला जाता है, लेकिन हमारा काम है फेरोज़ को मारना। अभी तो हमने वॉरलॉर्ड को मार दी है, पर फेरोज़ को मारना इंपॉर्टेंट है। तो हम अपना पूरा का पूरा पॉन्ड बनाते हैं और ये रिजॉर्ट बनने वाला मैंने आपको कहा था, तो रिजॉर्ट ऐसे ही नहीं बनेगा, हमको पानी के लिए कुछ तो चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारा हम लोग पानी डालते हैं और पॉन्ड बनाते हैं। अभी तो आपको सिंपल लग रहा होगा ये, और ताजमहल के पीछे ही बना है, मतलब सामने पीछे ताजमहल, सामने पॉन्ड। तो यहाँ पे बहुत सारे हम लोग लगा देते हैं शुगर केन लीव्स, पाथ भी बना देते हैं। और यहाँ पे थोड़े बहुत जो हमारे पास में पाम सैपलिंग थी उसको ग्रो करते हैं। और आप पानी के अंदर से नज़ारा देखो, थोड़े बहुत मैं डेकोरेशन के लिए लगा देता हूँ यहाँ पे स्लैब्स जो एकदम स्टोन जैसे काम करेंगे। और फिर से तूफान आ जाता है, लेकिन अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब तो वॉरलॉर्ड भी मर चुका है, मतलब बहुत कम लोग बचे हुए हैं जो हमें मारेंगे। तो तूफान की वजह से हम लोग गंदे हो चुके थे, तो पानी में स्विमिंग करते हैं हम लोग आराम से, कुछ देर नज़ारे लेते हैं थोड़े बहुत एकदम अच्छे से, और निकल जाते हैं फेरो को मारने के लिए। अब बारी है फेरो की, अब मारेगा फेरो, क्योंकि फेरो जब से बचा हुआ था वॉरलॉर्ड की वजह से। हमने सोचे थे पहले फेरो को मारेंगे फिर वॉरलॉर्ड को, लेकिन अब फेरो मरेगा। तो हम यहाँ पे ऐसे माइंड वाइंड करते हैं, गेट तोड़ के अंदर जाते हैं, और जैसे अंदर जाते हैं यहाँ पे मम्मीज थी, इनके थोड़े बहुत स्पॉनर थे, तो स्पॉनर को ईजिली तोड़ते हैं हम लोग। और तोड़ने के बाद में यहाँ पे पूरा लाइट अप करते हैं। यहाँ के टॉर्चेस बुझ चुके थे, मतलब समझ रहे हो कितनी नेगेटिव जगह है ये। तो टोटा मिलता है हमें जिससे हम फेरो से लड़ सकें। और मुझे राका हेड मिलता है जो बहुत ज़्यादा रेयर है। मुझे राका हेलमेट मिलता है और फ्लिक को एटीम का। तो हमको सिर्फ सेट चाहिए इसका, जिससे हम पूरे इसकी एबिलिटी अनलॉक कर सके। बुलबुलैया में भटकने के बाद में फाइनली हम लोग पहुंच जाते हैं ग्राउंड फ्लोर में। थोड़ा भटकना पड़ा हमें, ग्राउंड फ्लोर में पहुंचते हैं, मतलब अंडरग्राउंड के -2 फ्लोर पे, मतलब इसे 3-4 फ्लोर है यहाँ पर। हमको जाना था एकदम नीचे वाले में जहाँ पे मम्मी हो, फेरो हो। यहाँ पे बहुत सारे मम्मीज़ होते हैं और मम्मीज़ को तो हम मारते हैं। और ये पता नहीं बहुत ही ज़्यादा अजीब से थे, पतले पतले से स्केलेटन जैसे।
शायद ये अभी भी ज़िंदा है पर पूरे मर चुके हैं अंदर से। तो उसके बाद हम फाइनली पहुंच जाते हैं उस जगह में जहाँ पे फेरो है, मतलब फेरो की बॉडी है, उसको हमको जगाना पड़ेगा। और जिसने उसको जगाया फेरो उसको ही पकड़ता है। तो ये काम फ्लिक ने किया है, बहादुरी का काम। और फ्लिक के पीछे फेरो पड़ जाता है। और ये ऐसा वैसा फेरो नहीं था, ये ब्लू वाला फेरो था जो बहुत ख़तरनाक है। तो फ्लिक को तो पूरा बर्बाद कर देता है ये, बट हमने भी ऐसे ही इसको मारने का प्लान नहीं बनाए थे। हमारे पास में एक प्लान था कि मैं इसको क्रिटिकल हिट दूंगा और फ्लिक शील्ड लेके रहेगा, लेकिन हमसे गड़बड़ी हो जाती है। गड़बड़ी होती है कि फ्लिक को बार बार मेरा अटैक पड़ रहा था, तो फ्लिक मुझसे डैमेज हो जा रहा था गलती से। लेकिन फाइनली एक फाइनल हिट के साथ हम ये वाले फेरो को ख़त्म कर देते हैं। और इसका जैसे हम लूट बॉक्स चेक करते हैं तो पता नहीं ये कौन सा लूट लेके बैठा हुआ था ये, और हमको मिल जाता है पूरा अपना सेट वापस। पूरा सेट लेने के बाद में एक बार लुक देखो कितना खतरनाक दिख रहा है। तो इस फेरो को मारने के बाद में यहाँ पे पूरे के पूरे वॉल्स टूट रहे थे, तो हम नहीं चाहते हम इसके नीचे दबके मर जाए, तो हम यहाँ से निकल लेते हैं। ये देखो पूरा कबाड़ा हो गया वाले पिरामिड का। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम अपना खुद का पिरामिड बनाएंगे बाद में, अच्छा जो एकदम बड़ा हो और दिखने में भी अच्छा हो इन सबसे। यहाँ पे कुछ हम लोग ऐसे पूरे के पूरे सैपलिंग लगाते हैं ताकि हमारा जो घर हो रिजॉर्ट जैसा लगे कुछ। और अब देखो यार लुक कितना बढ़िया लग रहा है। बस कमी है यहाँ पे पिरामिड की, और गलती से मेरा सीन करप्ट हो गया पिरामिड बनाने का, तो उसके लिए मैं माफ़ करना मुझे। फ्लिक के चैनल पे आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा पिरामिड बनाने का क्लिप। अच्छा था पिरामिड, बहुत बढ़िया बनाया हमने, टाइम भी लग गया हमें बहुत। लेकिन अब बारी है नेक्स्ट फेरो को मारने की, जो लास्ट बचा हुआ है। इसको मारने के बाद में ये एरिया एकदम अच्छा हो जाएगा और पूरा का पूरा एंशिएंट इंडिया का डेजर्ट अच्छा हो जाएगा। तो इसके बाद हम पूरे के पूरे ये जो ममीज थे, भूत थे, सबको ख़त्म करते हैं। सबसे पहले कुछ टोटा मिलता है हमें, और फाइनली सब थोड़ा बहुत भटकने के बाद में ये थोड़ा अलग वाला जो पिरामिड था वो था। पूरा का पूरा एरिया ख़त्म करते हैं। यहाँ पे स्पॉनर थे उसको तोड़ते हैं, थोड़ा बहुत फाइट होती है हमारी, ये ब्लेज के भतीजे को मारते हैं। और फाइनली नींबू टॉर्चेस लगाने के बाद में मैं अपना नेकलेस पहनता हूँ पहले, क्योंकि पहले जैसी गलती नहीं होनी चाहिए। इस बार फिर से फ्लिक इनको ज़िंदा करता है क्योंकि मैं इसको पीछे से क्रिटिकल हिट दूंगा। लेकिन ये वाला फेरो अलग था, ये मेरे ऊपर भी हमला करता है, लेकिन मैं भी इसको ईजीली मार देता हूँ। वैसे ईजीली नहीं मारा मैंने इसको, इसको मारने बहुत ज़्यादा टाइम लग गया क्योंकि इसकी जो रेजिस्टेंस है बहुत ज़्यादा है। तो मैं चुपचाप ऐसे हिलता नहीं हूँ, और फ्लिक मुझे मारता है गलती से, मेरा टोटम यूज़ हो जाता है। लेकिन जैसे ही मैं चुप था ये फेरो मुझे नहीं मारता है और पीछे से फ्लिक अटैक करता है, मैं अटैक करता हूँ और ये मर जाता है। इसका लूट बॉक्स लेके चलते हैं हम लोग, क्योंकि मुझे चाहिए वो टोटम और इसका वाला जो कवर है वो चाहिए। तो कवर टोटम सब लेके हम लोग निकल लेते हैं अपने बेस में वापस। कुछ असेशन मेरे पीछे पड़ जाता है क्योंकि अभी अभी मैंने फेरो को मारा हूँ इसलिए। वैसे इसके अलावा और कोई बचा नहीं है यहाँ पर। अंदर जाता हूँ मैं, अंदर की तरफ। ये मेरा डेजर्ट मेज है, यहाँ पे आप लोग आ सकते हो, बस लाइक एम कंप्लीट कर देना। यहाँ पे आखिरी कवर भी रखता हूँ मैं, और फाइनली पूरे के पूरे कवर हमारे कंप्लीट हो जाते हैं। मैं ये मेज़ जो है आपको स्पॉइल नहीं देना चाहता हूँ, स्पॉइलर, इसलिए मैं पूरा का पूरा नहीं दिखा रहा हूँ। ये बहुत बड़ा मेज़ है और बहुत बढ़िया भी है। और पिरामिड तो सही में बहुत ही गजब बना है। तो पिरामिड के ऊपर आते हैं हम लोग बहुत ऊंचाई में थे वैसे भी अभी, तो हमको ख़तरा भी नहीं है यहाँ पर। तो हम लोग यहाँ पर खड़े होते हैं आराम से, और हमारे 100 दिन कंप्लीट हो जाते हैं। तो हम लोग ऊपर ही थे क्योंकि नज़ारे मार रहे थे हमें कि आजू बाजू क्या था हमारे। तो ये पिरामिड को देखो आप लोग कितना ज़्यादा बड़ा है, आप लोग देख सकते हो कितना नीचे तक है। तो फ्लिक के चैनल पे आपको मिल जाएगा हमने पिरामिड कैसे बनाए थे। तो हमारे पूरे 100 डेज तो कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye. और फ्लिक का वीडियो भी चेकआउट करो।